नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। यदि आप kedarnath धाम यात्रा पर निकलने वाले हैं या बद्री धाम यात्रा पर निकलने वाले हैं तो कुछ बातें ध्यान रखें। पहली बात, आप जब भी निकलें तो निकलने के बाद जब आप हरिद्वार और ऋषिकेश पहुँचें तो अपनी गाड़ी का सुनिश्चित कर लें, क्योंकि वहाँ पर हेरा फेरी और मनगढ़ंत बातें होने का बहुत आपका टाइम वेस्ट करने के लिए बहुत सारी चीज़ें होंगी। तो इसलिए सबसे पहले टिकट काउंटर या बुकिंग के चक्करों में पड़ने के बजाय सीधे सीधे प्राइवेट बसें लगी होंगी, उन बसों में अपनी सीट कंफर्म करें और अपनी यात्रा के लिए वहाँ पर बैठ जाएँ। उसके बाद आपको सोनप्रयाग में उतार दिया जाएगा। अगर बस के थ्रू जा रहे हैं तो सोनप्रयाग में उतार दिया जाएगा, अगर प्राइवेट व्हीकल के थ्रू जा रहे हैं तो गौरीकुंड पर आपको उतार दिया जाएगा। सोनप्रयाग पर अगर बस में उतरते हैं तो सोनप्रयाग से लेकर गौरीकुंड तक आपको दो से ढाई किलोमीटर का रास्ता पैदल चलना होगा। उसके बाद गौरीकुंड से आपको जीप के थ्रू आपको गौरीकुंड ऊपर जो स्थान है सोनप्रयाग से गौरीकुंड पहुंचाया जाएगा, क्योंकि सोनप्रयाग के एक छोर पर आपको उतार दिया जाता है, दूसरे छोर पर गौरीकुंड के लिए जीपें लगी होती हैं, जो कि पचास रुपया पर पर्सन के हिसाब से आपको लेके जाएगी और गौरीकुंड में आपको उतार देगी। गौरीकुंड में जब आप जहाँ पर उतारेगी उससे फिर आगे जाके लॉज वगैरह ये जो सुविधाएँ हैं ये सब शुरू होंगी, या फिर मतलब धर्मशाला वगैरह तो वहाँ पे बहुत कम मिलेंगे आपको। आपको जो भी मिलेगा होटल वगैरह ही मिलेंगे। उनमें आपको रेंट जो है मिनिमम अगर फोर बेड का आपको रूम लेना है तो वो कम से कम आपको दो हज़ार का, और अगर आप सिंगल टू बेडरूम बेड वाला रूम लेना चाहते हैं तो हज़ार रुपया कम से कम वहाँ पर पड़ेगा। और सबसे बढ़िया भोजन करने के लिए आपको वहाँ पर एक सौ बीस रुपये या एक सौ तीस रुपये की थाली पड़ती है, वो सबसे बढ़िया उचित और सस्ता भोजन है वहाँ पे। दूसरी बात, वहाँ से ऊपर जाने के लिए आपको सबसे पहले गौरीकुंड में स्नान करना पड़ता है। गौरीकुंड में स्नान करने के बाद जब आप ऊपर को निकलेंगे तो खच्चर व्यवस्था वहाँ पर बहुत ज़्यादा है, क्योंकि खच्चरों का वहाँ पर बहुत चलन है, लेकिन उनसे सावधानी भी रखने की ज़रूरत है, क्योंकि वो लोग आपको आगे पीछे या इधर उधर दाएँ बाएँ हटने के लिए नहीं बोलेंगे, धड़ाम धड़म करके आते हैं और कभी भी आपको टक्कर मार सकते हैं। तो इसलिए सावधानी पूर्वक अपने आप अपनी सावधानी मतलब अपने यात्री अपने सामान का सावधानी के लिए अपने आप जिम्मेदार है, उनकी तरफ से आपको कोई रिप्लाई नहीं आएगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, आपके साथ बहस बसाई होगी। इसलिए आप अपनी सावधानी खुद बरतिएगा, क्योंकि खच्चर वालों का वहाँ पर बहुत ज़्यादा आतंक है। एक तरह से मैं कहूँगा कि उनका आतंक है। कुछ कुछ लोग बहुत बढ़िया हैं, देखिए कोई रोज़गार कर रहा है उससे हमें कोई परहेज़ नहीं है और कोई ऐतराज़ नहीं है, लेकिन अगर कोई यात्रा के दौरान किसी व्यक्ति के साथ भेदभाव करता है या किसी व्यक्ति के साथ बहस करता है या उसको गलत तरीके से ट्रीट करता है तो वो गलत है, चाहे वो किसी भी जाति धर्म का वहाँ पर काम कर रहा है। क्योंकि देखिए वहाँ पर हिंदू ही नहीं मुसलमान भी हैं, सिख मुसलमान भी हैं और नेपाल से भी हैं और अपने उत्तराखंड से भी हैं, सब मिक्सअप है। तो इसलिए मैं सभी वहाँ पर जो भी व्यवस्था करने वाले हैं उन सबसे भी निवेदन करूँगा कि उनको थोड़ा सा तहजीब ज़रूर सिखाएँ, क्योंकि केदारनाथ समिति से मेरा ये निवेदन रहेगा कि उनको तहजीब ज़रूर सिखाएँ, क्योंकि तहजीब नहीं होने की वजह से वो इस तरीके से बात करते हैं, क्योंकि दो बार मेरे को टक्कर लगी है और मैं बाल बाल बचा हूँ नीचे गिरने से, खाई में गिरने से। तो मैं इस वजह से आप लोगों से निवेदन करूँगा कि जो भी लोग केदारनाथ यात्रा पर निकल रहे हैं तो सावधानी पूर्वक रास्ते में निकलें, क्योंकि सिंगल रास्ता है, उसी में खच्चरों ने आना है और उसी में जाना है, तो इसलिए उन सब चीज़ों से सावधान रहें। दूसरी बात, महँगाई बहुत ज़्यादा है। जो चीज़ आपको सोनप्रयाग में पचास रुपये की, सोनप्रयाग में उतरते ही सबसे पहले तो बरसाती और लाठी, ये दोनों का इंतजाम कर लें। और दोस्तों सबसे ज़्यादा बढ़िया बात मैं ये कहूँगा आपको कि कम से कम सामान लेके जाएँ, वहाँ पर सिर्फ अपने कपड़े बदलने के लिए लेके जाएँ, बाकी और सामान ले जाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपको कमरे मिलेंगे तो कमरे के साथ आपको रजाई, गद्दा सब कुछ मिल ही जाना है। खाने के लिए आपको वहाँ पर सभी चीज़ें मिल जाएंगी। हो सके तो अपने पास ड्राई फ्रूट थोड़ा सा लेके जाएँ, क्योंकि वहाँ पर ऊपर जाते समय आपको इन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। और वहाँ पर लोकल पानी पीने के लिए वैसे बहुत शुद्ध है, लेकिन अगर आपको जल्दी से पानी लग जाता है, यानी कि आपके गले को पकड़ लेता है, तो इसलिए सावधानीपूर्वक पानी का इस्तेमाल करें। बिसलरी आपको मिल जाएगी। बिसलरी पच्चीस रुपये की जो बोतल मिलती है मार्केट में, वो पचास रुपये की मिलती है, तो आपने उसको देखना है कि कैसे किस हिसाब से लेके चलना है। और महंगाई लेवल बहुत ज़्यादा है। फल फ्रूट अगर आप ले सकते हैं तो थोड़ा बहुत मतलब सेब वगैरह मैं कहूँगा, केला भी थोड़ा बल्कि हो जाता है और गले पे चिपकता है ज़्यादा, तो इसलिए सेब वगैरह आप रख सकते हैं अपने पास, जो कि आपको रास्ते में थोड़ा बहुत खाने के लिए आपको थोड़ा एनर्जी देगा। भूखे पेट बिल्कुल ना जाएँ, खाली खाली पेट, बहुत ही खाली पेट बिल्कुल ना जाएँ, थोड़ा बहुत खाते पीते चलें, ताकि आप बाईस बाईस किलोमीटर जो रास्ता बताया गया है वो बाईस किलोमीटर का रास्ता नहीं है दोस्तों, क्योंकि जब आप सार्वजनिक व्हीकल का इस्तेमाल करके वहाँ पहुँच रहे हैं केदारनाथ, तो सबसे पहले आपको सोनप्रयाग से लेकर गौरीकुंड तक ढाई किलोमीटर ये पैदल चलना पड़ेगा। उसके बाद गौरीकुंड पर जब आपको उतार दिया जाएगा, उसके बाद वहाँ से लेकर उन स्थानों तक जहाँ पर कि वो होटल वगैरह मौजूद हैं गौरीकुंड के आसपास, वहाँ पर तक आपको फिर एक किलोमीटर का रास्ता वो हो जाता है, तो साढ़े तीन किलोमीटर तो यहीं हो गया। वहाँ से गौरीकुंड से स्नान करके फिर आप जब निकलेंगे ऊपर को, तो वो बाईस किलोमीटर का रास्ता बताया गया है दोस्तों, लेकिन वो बाईस किलोमीटर का मेरे हिसाब से तो नहीं है, क्योंकि वो कम से कम नहीं तो पच्चीस से तीन किलोमीटर तो यही हो जाता है, और तीन किलोमीटर के बाद अगर उसको आप लेके चले तो बाईस किलोमीटर, तो पच्चीस किलोमीटर का रास्ता बनता है, और पच्चीस किलोमीटर आना और पच्चीस किलोमीटर जाना। तो मेरा आप सभी से निवेदन रहेगा कि जाते समय और आते समय सावधानी पूर्वक जाइएगा, सावधानी पूर्वक आइएगा। और सितंबर पंद्रह से अक्टूबर पंद्रह तक का समय बहुत बढ़िया और बहुत शांतिप्रिय समय है। बरसाती ओढ़ के चलें, क्योंकि बारिश का कोई पता नहीं है कि वो कभी भी हो सकती है। अभी का मौसम वहाँ पर, मैं क्योंकि अभी जाके आया हूँ तो अभी का हाल बता रहा हूँ कि अभी का मौसम इतना शांत मौसम है, ना तो बहुत ज़्यादा गर्मी है, ना बहुत ज़्यादा ठंड है, ना ही बर्फ़ है वहाँ आसपास कहीं। अभी केदारनाथ धाम एक शांत, मतलब शांत वातावरण बना, बना हुआ है, और इस मौसम में वहाँ जाने का सबसे बढ़िया टाइम है। अगर आप जाना चाहते हैं तो बेशक जाएँ, अपनी सावधानी पूरी रखें, क्योंकि देखिए कोई भी आपको वहाँ पर सपोर्ट करने वाला नहीं है। होने के होने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से मेडिकल वगैरह व्यवस्थाएँ वगैरह वहाँ पर सारी उपलब्ध कराई जा रही हैं, लेकिन फिर भी हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने सावधानी पूर्वक जाएँ। और केदारनाथ धाम समिति के जो लोग हैं उन सबसे मेरा विनम्र निवेदन ये रहेगा कि कृपया खच्चर वालों को और घोड़े वालों को थोड़ा सा तमीज़ ज़रूर सिखाएं। दोस्तों इन लोगों से थोड़ा बच के जाइएगा, क्योंकि ये लोग कुछ नहीं देखते आगे पीछे, और उन खच्चरों के साथ किस तरह का व्यवहार करते हैं ये तो मैं नहीं बताऊंगा, क्योंकि मेरे को तो जो खच्चर मिले या घोड़े जो भी मिले थे वो मेरे को सही मिले थे, तो मैं इस बारे में कुछ नहीं कहूँगा। क्योंकि देखिए रोज़गार करने के लिए कोई जा रहा है, छः महीने रोज़गार करना है, लेकिन उस छः महीने रोज़गार के चक्कर में कोई किसी के साथ इस तरीके से बदतमीजी ना करे, ये मेरा केदारनाथ धाम समिति के लोगों से निवेदन रहेगा कि वो थोड़ा सा इस चीज़ को सुदृढ़ करें, और सरकार से भी निवेदन रहेगा कि इस चीज़ पर थोड़ा सा लगाम लगाई जाए। और गौरीकुंड जहाँ पर स्नान करने का है, चाहे गौरीकुंड बद्री केदारनाथ धाम में है और या फिर तप्तकुंड जो अपना बद्रीनाथ धाम में है, वहाँ पर भी स्त्री और पुरुष दोनों के नहाने का स्थान जब अलग अलग है तो उनको अलग अलग रखना चाहिए। साथ में घोड़े और खच्चरों वालों को एक लिमिटेड एरिया देना चाहिए जगह जगह उन्हें नहीं भेजना चाहिए। क्योंकि मैंने देखा कि केदारनाथ धाम में बहुत ज़्यादा खच्चर वाले बिल्कुल जहाँ नहाने का स्थान है वहीं पर पहुँच जा रहे थे, जो कि स्त्रियों के नहाने के स्थान पर भी वो पहुँच रहे हैं और आ, वो लोग फिर उन्हें देख देख के वहाँ पर हंस रहे थे, जो कि एक मतलब कौतूहल का विषय बना है, जो कि हमारे धर्म धर्म के हिसाब से या धार्मिक आस्था के हिसाब से वो एक खिलवाड़ है, जिसे कि मैं कहूँगा कि उसको थोड़ा सा रोकना चाहिए और उनको एक लिमिटेड एरिया के बाद ही वहाँ पर आने की इजाज़त दी जाए, वहाँ पर ना तो उनको आने की इजाज़त ना दी जाए, क्योंकि जो स्नान का स्थान है उसे स्नान का ही स्थान रहना देना चाहिए। जो व्यक्ति स्नान करके ऊपर जाने वाला होगा वो ज़रूर आपकी सुविधा लेगा, तो जिसने सुविधा लेनी होगी वो रास्ते में से भी लेगा और वहाँ से भी लेगा। तो दोस्तों एक और अपडेट दूंगा कि उनतीस सौ पचास रुपये के आसपास का गौरीकुंड से खच्चर का किराया है ऊपर जा ऊपर जाने का, और पालकी का किराया कोई दस से बारह हज़ार रुपया है, तो वो आप देख लीजिएगा आपने कैसे करना है। पैंतीस सौ के आसपास मेरे ख्याल से हेलीकॉप्टर का भी है, अगर आप हेलीकॉप्टर बुक कर पाए तो बहुत बढ़िया बात है। तो बाकी आप सब सब समझदार हैं। जय हिंद, जय भारत, जय केदारनाथ धाम, जय बद्रीनाथ धाम बाबा की जय हो। और बद्रीनाथ में तो आपको।